Iqra Hasan की पढ़ाई लंदन में भी हुई है। अब वो Kairana सीट पर भाई Nahid Hasan के लिए दिन रात प्रचार में जुटी हैं। Nahid Hasan के कथित समर्थकों का जो वीडियो वायरल हुआ था, उसे भी इकरा भाजपा की ही साजिश बताती हैं।
एक वीडियो है Nahid Hasan के तथाकथित समर्थक कह रहे हैं कि अगर नाहिद हारे तो जाटों के भूस भर देंगे, तो आखिर क्या है ये?
देखिए, कोई वीडियो होगी मेरी नॉलेज में नहीं है, लेकिन जो भी इस तरह की बातें हैं, ये बीजेपी का एक बहुत एक्टिव आईटी सेल है, जो वीडियो एडिट करना, उनको फैलाना, प्रोपेगेंडे बनाना, यही इनका काम है। तो उन्होंने ही ये फैलाया क्योंकि बीजेपी डर चुकी है। अब बीजेपी के पास सिर्फ एक फॉर्मूला है हिंदू मुस्लिम करने का, वही करने की ये कोशिश कर रहे हैं। ये इस बात से बौखला गए हैं कि छत्तीस बिरादरी हमारे साथ लगी हुई है, छत्तीस बिरादरी गठबंधन के साथ है और गठबंधन इन्हें हराने का काम करेगा। तो अब ये अपना वही पुराना एज ओल्ड फार्मूला लेके आए हैं कि वीडियो एडिट करके हमारी तरफ से चलाएं, कोई और फार्मूला लाएं जिससे कि हिंदू मुस्लिम पर चुनाव आ जाए। लेकिन अब सभी लोग इनसे ग्रस्त हैं, हर कोई ऐसा वर्ग नहीं है जिसका उत्पीड़न इस सरकार में ना हुआ हो और वो सभी लोग इस सरकार को हटाने का काम करेंगे।
अखिलेश जी के नेतृत्व में कितना आप देखती हैं कि यूपी का विकास हो सकता है और योगी जी ने क्या किया?
देखिए, अखिलेश जी ने 2017 से पहले जो उनका कार्यकाल रहा उसमें जनता के लिए बहुत काम किया और उन्होंने वोट भी काम के नाम पर मांगा। योगी जी ने कोई काम नहीं किया है, सबको परेशान करके रखा है, सब पे उत्पीड़न किया है और इसीलिए अब वो वोट मांगने भी पलायन जैसे मुद्दे पे आ रहे हैं। अगर उन्होंने काम किया होता तो वो काम की बात करते, क्योंकि उन्होंने काम नहीं किया है तो वो इसी तरह की बेकार की बातें लेकर बीच में प्रोपेगेंडे फैलाने आ गए हैं दोबारा वोटों के लिए।
इकरा, इकरा का मतलब क्या होता है?
इकरा का मतलब है, ये कुरान का पहला वर्ड है और इसका मतलब होता है पढ़ना।
पढ़ना।
जी।
तो जो आपने तालीम हासिल की है लंदन से, लेडी श्री राम कॉलेज से, दिल्ली के मशहूर कॉलेज से, तो उस ज्ञान का प्रसार Kairana में किस रूप में आप करेंगे?
प्रसार करने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन तालीम सभी के लिए ज़रूरी है और हमारी यही कोशिश रहेगी कि सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तालीम, उच्च तालीम हासिल करें, जैसे मुझे मौका मिला है।
तो उसके लिए क्या कोशिश करेंगे इकरा?
बहुत सारी योजनाएं हैं जो अगर सरकार आती है उनके ज़रिए हम लागू कराने की कोशिश करेंगे। अभी तो कह नहीं सकते हैं, अभी सब चुनाव पर डिपेंड करता है।
Iqra Hasan ने सीएए एनआरसी को लेकर लंदन में विरोध किया था, जिसके बाद वो चर्चा में आई थी। अब वो जमीन पर उतरकर भाई की लड़ाई लड़ रही हैं। एक भाई के लिए बहन की ये मेहनत कितनी रंग लाएगी, ये 10 मार्च को ही पता चलेगा।